नमस्कार, hello and welcome. First of all दोस्तों, आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर 2024, नव वर्ष 2024 की आप सभी को और आपके परिवारजनों को शुभकामनाएँ। और दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि 2024 आपके लिए सक्सेस लेकर आएगा, आपके लिए अचीवमेंट्स लेके आएगा। लेकिन 2024 को एक सक्सेसफुल ईयर बनाने के लिए आपको अभी जरूरत है मेहनत करने की। और दोस्तों, ये जो मेहनत है ये आपको आज से ही स्टार्ट करनी चाहिए। और इसीलिए दोस्तों हमारा लेक्चर नंबर 14, जी हाँ, हमारी सीरीज चल रही है IB ACIO current affairs की, लेक्चर नंबर 14 मैं आज आपके सामने पेश करता हूं। दोस्तों, IB का एग्जाम बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम है, जिसके थ्रू आप एक बहुत ही अच्छी जॉब पा सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। एंड जो साइकिल है वो भी बड़ी फास्ट है, यानी कि विद इन वन ईयर आपको ये जॉब में सिलेक्शन होकर आपकी you know you will be through, you will be doing your training in Shivpuri my dear friends. तो यार बहुत सारे लोग दो क्वेश्चंस यहाँ पर मुझसे पूछ रहे हैं, सर सबसे पहले एग्जामिनेशन कब होना है और दूसरा सर एडमिट कार्ड्स कब आने हैं। देखिए, एग्जामिनेशन हम ऑलरेडी डिसाइफर कर चुके हैं कि लास्ट वीक ऑफ जनवरी या फिर फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में होगा। उससे पहले होने के चांसेस थोड़े कम है because Ram temple का उद्घाटन है, पहली चीज़ तो ये आप समझ लीजिए, तो उसकी वजह से सिक्योरिटी थोड़ी सी ज़्यादा हो, हो जाएगी। तो इसीलिए मुझे लगता है कि IB एग्जामिनेशन को थोड़ा सा लेट करेगा, यानी कि you know last twenty seventh of January से लेके फिफ्थ फरवरी के बीच में एग्जाम हो सकता है। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर मिडल ऑफ जनवरी में हो जाएगा। uh, यार वो पॉसिबल अभी मुझे लग नहीं रहा है, होने को हो भी सकता है गाइज शायद, बट जो मुझे इस टाइम पर चांसेस लगते हैं that is between twenty seventh and fifth of February. इसके अलावा कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर एडमिट कार्ड्स का क्या स्टेटस है, वो कब आएगा। देखिए, एडमिट कार्ड सात से दस दिन पहले आता है एग्जामिनेशन के। तो यार मेरे हिसाब से जो एडमिट कार्ड है वो आपका अबाउट पंद्रह जनवरी के आसपास you know release होना चाहिए, अगर एग्जामिनेशन सेम डेट पर है जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो यार ये दोनों क्वेश्चंस बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं बार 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 बार, एंड गाइज मैं हर क्लास में इनका आंसर करता हूं, फिर भी बच्चे ये बात पूछते रहते हैं। आ, जी हाँ, आ, सारी की सारी जो पीडीएफ्स हैं दोस्तों इस क्लास की लेक्चर नंबर 14 तक, यानी कि 13 तक, अभी तक हमने 13 किया है, वो आपको इस ग्रुप पर मिल जाएगी। ये है ACIO RT live group Telegram पर आप जा सकते हैं, इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, मैं एक दिन शायद लेट हो गया था पीडीएफ डालने के लिए because कुछ इशू आ रहे थे, पीडीएफ अपलोड नहीं हो रही थी, बट नॉर्मली दो से दो से तीन घंटे के अंदर लेक्चर खत्म करने के बाद मैं पीडीएफ को टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर देता हूं, सो that आप लोग इसको रिवाइज कर सकें, आगे चलकर पूरी तरह से इसको पढ़ सकें। दोस्तों, इसके अलावा कोई भी डाउट, गिला शिकवा, शिकायत, परेशानी है आपको तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं रोहन त्यागी अंडरस्कोर ऑफिशियल, ये मेरा you know Instagram handle है। अच्छा, इसके अलावा guys if you want to connect with me, आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं मेरे ऑफिशियल ईमेल आईडी पे, that is Rohan dot Tyagi at the rate study I Q dot com. So ये मेरा ऑफिशियल ईमेल आईडी है। अगर आप इंस्टाग्राम पर नहीं है फॉर एग्जाम्पल, हम्म, या फिर टेलीग्राम पर नहीं है फॉर एग्जाम्पल, तो you can connect me on this email ID. Email तो सभी के पास होता है जिसके पास फोन है, fine. So you can you know message me here as well. Instagram पर यार मैं सभी के रिप्लाई कर देता हूं। वॉचिंग इट फॉर ग्रेट यार। गाइज नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि आप लोगों की गुजारिश पर, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर हमने IB के बैच को दो एक्स्ट्रा दिन खोला है और आज दो तारीख है, आज लास्ट डे है to enrol in this batch, जो आपको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ माय डियर फ्रेंड्स सिर्फ कितने का पड़ने वाला है, टू ट्रिपल नाइन का। This is the last day today. If you haven't, अगर आपको करना है बैच तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप you know you can follow the free strategy as well, that is there. ठीक है, मैं दोनों तरह से चीजों को बताता हूं, you know this thing. और आपको कोड यूज करना है RTLIVE। जी हाँ दोस्तों, आज लास्ट डे है। वैसे थर्टी फर्स्ट जो था वो लास्ट डे था, आप, आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा गाइस ऑलरेडी। लेकिन बहुत सारे बच्चों ने बोला कि सर पापा की सैलरी थर्टी फर्स्ट को आती है, फर्स्ट को आती है, या फिर तो आप प्लीज़ थोड़ा एक्सटेंड कर दीजिए डेट को। तो दोस्तों आप ही की रिक्वेस्ट पर आपके बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास आए थे, मैंने you know management से बात करके डेट को एक्सटेंड करवाया है to enrol in this batch. ये बैच में आपको एक महीने के अंदर पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा, दैट इज द गारंटी। सारी पीडीएफ्स आपको मिलेंगे, आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है, ये बैच ज्वाइन कर लीजिए। acio के लिए आपकी सही डायरेक्शन में, सही दिशा में तैयारी हो जाएगी। And of course this will be the last batch. Class इसकी शुरू हो चुकी है, एक क्लास हो चुकी है, तो आप उसको रिकॉर्डेड देख सकते हैं, कोई उसमें प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। Just use the code RTLIVE, ठीक है। तो कोड आपको यूज करना है RTLIVE, याद रखिएगा दोस्तों। इसके अलावा अगर आप सीएसआईआर की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी बैच सेम प्राइस पर अवेलेबल है, सिर्फ आज के लिए बारह बजे तक रात को। और दोस्तों अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी के ऑप्शनल लेना है या फिर प्रीलिम्स की तैयारी करनी है यूपीएससी के लिए, उसके लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा है। लास्ट डे है सेल का। Go guys and enrol if you want to enrol. अगर आपने सोचा था कि आप एक सही दिशा में तैयारी करें, so that is important for you as well. चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की क्लास को। सबसे पहली जो न्यूज आ रही है वो ये आ रही है दोस्तों, India Central Asia joint working group, जी हां, चाबहार पोर्ट को लेकर मीटिंग हुई थी मुंबई में। चाबहार पोर्ट को लेकर मीटिंग हुई थी मुंबई में। तो वही क्वेश्चन यहां पर बन सकता है कि India Central Asia joint working group on Chabahar किस सिटी में पहली मीटिंग हुई है? Of course the answer is Mumbai, the answer is Mumbai. दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि चाबहार पोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है और इस पोर्ट के थ्रू इंडिया को सेंट्रल एशिया का एक्सेस मिला हुआ है। India gets access to Central Asia from this port, ठीक है। और सेंट्रल एशियन कंट्रीज आपको पता है, जैसे कि अफगानिस्तान है एक कंट्री और you know Uzbekistan, Turkmenistan etcetera. तो मैं आपको बता दूं, देखिए जब तक पाकिस्तान इंडिया का हिस्सा था तब तक इंडिया नेचुरली खैबर पास के थ्रू, बोलन पास के थ्रू अफगानिस्तान जा सकता था ना, अफगानिस्तान से आगे सेंट्रल एशिया जा सकता था। देखिए सेंट्रल एशिया एक ऐसा रीजन है जो कि एनर्जी रिच है, वहां पर आपको गैस, पेट्रोलियम रिजर्व्स मिलते हैं, वहां पर आपको रेयर अर्थ मेटल्स मिलते हैं, वहां पर आपको बहुत सारे ओर्स मिलते हैं। तो एक रिसोर्स रिच रीजन है और इंडिया सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ अपने कल्चरल टाइज को शेयर करता है एंड दोस्तों उसी के ऊपर खेलता है। लेकिन दोस्तों जब से पाकिस्तान बना तब से इंडिया का डायरेक्ट एक्सेस सेंट्रल एशिया से टूट गया है ना, और इसीलिए दोस्तों आज के समय पर इंडिया ने ईरान के साथ डील करी थी चाबहार पोर्ट डेवलप करने की, जो कि मकरन कोस्ट पर है, यहां पर लोकेटेड है, जो कि ग्वादर पोर्ट से एकदम पास है, सो that हम लोग डायरेक्टली यहां से कनेक्ट करके जांजरान हाईवे के थ्रू अफगानिस्तान जा सकें या फिर दोस्तों दूसरे हाईवेज के through Turkmenistan and Central Asia पहुंच चुके हैं। लेकिन दोस्तों जो ईरान है, ईरान के ऊपर आज के समय बहुत बड़ा इंफ्लुएंस है चाइना का। देखिए ईरान और यूएस कट्टर दुश्मन है। जो ईरान की इस्लामिक गवर्नमेंट है that hates USA and China also hates USA. So दोस्तों आज चाइना ईरान को under the current, under the table support करता है। ड्रोन्स, मिसाइल्स जो आज के टाइम पर हूती रेबल्स यूज कर रहे हैं, all are coming from China और टर्की। जी हां दोस्तों, तो चाइना सपोर्ट करता है ईरान को और इसी वजह से जो ग्वादर पोर्ट जिसे इंडिया को डेवलप करना था और you know sorry Chabahar port जिसे जो इंडिया को मिलना था दोस्तों सेंट्रल एशिया तक पहुंचने के लिए, वहां से ईरान ने इंडिया को किक आउट किया और बोला कि we are going to develop this port independently. देखिए अगर इंडिया खुद से इस पोर्ट को डेवलप करता तो 20 साल के लिए इंडिया को उसकी लीज मिलती, इंडिया इसको यूज कर सकता था। लेकिन आज के समय पर ईरान के रहमो करम पर हम स्टिल चाबहार पोर्ट को यूज कर रहे हैं और फॉर एग्जांपल अफगानिस्तान तक वीट, you know चावल, दाल, मेडिसिन्स, इंपॉर्टेंट चीजें पहुंचा रहे हैं और अफगानिस्तान के अंदर अपनी गुडविल मेंटेन कर रहे हैं। तो याद रखिएगा कि Chabahar port Gulf of Oman में लोकेटेड है, मकरन कोस्ट पर ईरान में, और ग्वादर पोर्ट वहां से ज्यादा दूर नहीं है, पाकिस्तान में यहां पर लोकेटेड है, जो कि डायरेक्टली चाइना से जुड़ा हुआ है काशगार से through China Pakistan economic corridor. तो ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट हैं। और when you are an intelligence officer, maybe you join raw, external agencies में आप जा सकते हैं, आपको पता है। फॉर एग्जांपल you know हमारे NSA Ajit Doval ji, he was part of IB once.
Then he became part of RAW as well. तो इंटरनली सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जुड़ी हुई हैं दोस्तों, and such kind of news are important, क्योंकि इस न्यूज़ का क्वेश्चन ऑफ कोर्स टीयर वन में तो आ ही सकता है acio के, लेकिन आपसे इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन किया जा सकता है इंटरव्यू के अंदर। और पता है कि इंटरव्यू की जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा है। IB ACIO में जो वेटेज है दोस्तों बहुत ज़्यादा है इंटरव्यू की, एंड हेंस ये सभी एनालिटिकल चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, किस तरह से हम चाबहार पोर्ट के थ्रू सेंट्रल एशिया को कनेक्ट करते हैं, and all these things you should know. और मेरी कोशिश इन क्लासेस से यही है, हम ऑफ कोर्स 20 नंबर का जो टीयर वन में आना है वो तो कवर करने की कोशिश करेंगे ही, 15 से 18 क्वेश्चंस वहां पर सही करने की कोशिश करेंगे ही, बट इन क्लासेस के थ्रू I want कि आपकी इंटरव्यू की ट्रेनिंग भी हो जाए, इंटरव्यू में भी आपके पास एटलीस्ट कुछ ना कुछ कंटेंट हो जिसको आप बोल सकें, जिसको आप बता सकें, लाइक that. Fine, okay, बहुत बढ़िया जी, ग्रेट, ऑसम। नेक्स्ट बात करने वाले हैं दोस्तों अगली न्यूज की, बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड्स की। देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड कहने को तो एक पैरामिलिट्री फोर्स है और वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत आती है। नॉर्मली जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, फॉर एग्जांपल CAPFs जो है आपकी, जैसे कि CRPF है, ITBP है, BSF है, SSB है, ये सभी की सभी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत आती हैं। और खास रूप से जो डायरेक्टर जनरल होते हैं, इनको हेड करने वाले जो ऑफिसर्स होते हैं, they are mostly IPS level officers paramilitary forces के। लेकिन इंडियन कोस्ट गार्ड एक ऐसी फोर्स है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत आती है और उसकी रिक्रूटमेंट भी अलग होती है दोस्तों। It is not done through ministry of home affairs, it has a different you know recruitment process all together. Basically 1960s में इंडियन नेवी से ही एक पार्ट को अलग करके कोस्ट गार्ड बनाया गया था, क्योंकि देखिए इंडियन नेवी का मोस्ट ऑफ द काम जो है that is guys what, that is क्या, हमारा इंडियन नेवी का काम अटैक का काम है, ठीक है। अब ये थोड़ी है कि जो इंडिया का कोस्ट है उस पर स्मगलर्स को इंडियन नेवी पकड़ती रहे, या फिर सो कोस्ट गार्ड को बनाया गया है जो रेस्क्यू ऑपरेशंस कर सके, पहली चीज कोस्ट्स पर, ठीक है, स्मगलर्स को, पेटी क्रिमिनल्स को you know पकड़ सके, कस्टम्स देख सके, यहां पर इन्वायरमेंटल लॉज फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे वो देख सके। That is not the work of Indian Navy. Indian Navy का अटैक का काम है, you know, attack and defend of. So this is quite important for you to understand the difference.
ठीक है। तो गाइस यहां पर इंडियन कोस्ट गार्ड की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुई थी जिसका नाम था RP Rex, regional pollution response exercise, जो हुई थी काकीनाड आंध्र प्रदेश के पास, यानी कि भारत के ईस्ट कोस्ट पर हुई थी। तो आप देख रहे हैं कि जी हां, कोस्ट गार्ड जो है वो पोल्यूशन लॉस से सिटीज जो हैं या फिर वहां के जो लोकल बॉडीज हैं वो पोल्यूशन लॉस को फॉलो कर रही हैं या नहीं कर रही, क्या वो कोस्टल एरियाज में बहुत ज्यादा कूड़ा पोल्यूशन कर रही हैं, तो वही चेक करने के लिए दिस एक्सरसाइज वाज डन। याद रखिएगा आरपी रेक्स एक्सरसाइज में इंडियन नेवी इन्वॉल्व नहीं थी। सब लोग सुन के लगेगा यार शायद ये मिलिट्री एक्सरसाइज है, नहीं, it was a coast guard exercise that was conducted in Kakinada, Andhra Pradesh. Remember this thing, very important, बहुत जरूरी है। और यार क्लास को लाइक जरूर कर दो, it's important for my motivation. Okay, बात करेंगे प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल्स की। किसकी बात करेंगे? प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल्स। देखिए जो मिसाइल्स हैं वो दो तरह के होते हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। एक होते हैं क्रूज मिसाइल। क्रूज मिसाइल के अंदर दे कैन क्रूज एनीवेयर, ठीक है, वो बेसिकली अर्थ की ग्रेविटी का यूज नहीं करते हैं। वहीं बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं जो you know guys एक पैराबोलिक ट्रजेक्टरी फॉलो करते हैं एंड अर्थ की ग्रेविटी का यूज करते हैं बेसिकली। तो दोस्तों यहां पर डीआरडीओ ने बोला है कि we are going to manufacture 250 Pralay ballistic missiles for the rocket force of the Indian military. दोस्तों जो प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो पृथ्वी मिसाइल्स पर बेस्ड हैं और न्यूक्लियर कैपेबल हैं। Prithvi missile is a is a surface to air missile, जिसको आप सैम बोलते हो, एस ए एम यानी कि सरफेस टू एयर मिसाइल। और एक होता है AIM, air to air missile, यानी कि इसको आप हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट से लॉन्च कर सकते हो। और कुछ होते हैं submarine launched missile, ballistic missiles, ठीक है। तो ये तीन तरह के मिसाइल होते हैं। तो याद रखिएगा जो प्रलय मिसाइल है दैट इज अ सैम, ठीक है। और दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट मिसाइल है जो इंडिया के नदर्न एंड वेस्टर्न बॉर्डर्स पर इंडिया की बॉर्डर्स को गार्ड करने जा रहा है। हमारे डिफेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, डिटरेंस के लिए ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल इंपॉर्टेंट है प्रलय। तो यार जो प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनको कौन डेवलप कर रहा है? Of course it is none other than DRDO. DRDO देखिए, देखो इसरो जो है वो डिफेंस में इन्वॉल्व नहीं है, डायरेक्टली नहीं है, इनडायरेक्टली तो है ऑफ कोर्स। बीईएल मोस्टली रडार्स बनाता है, रडार्स और टेक्नोलॉजिकल जो चीजें हैं वो बनाता है। भारत डायनामिक्स लिमिटेड जो है वो मोस्टली वेपन्स को मैन्युफैक्चर करता है, बहुत सारे मिसाइल से मैन्युफैक्चर करती है, ठीक है, बहुत सारे you know दूसरी चीजों को। और डीआरडीओ मोस्टली रिसर्च करता है, डेवलप करता है और उसके बाद इनमें से किसी कंपनी के थ्रू उस उस वेपन को बनवाता है। So remember this thing, the answer is D.
नेक्स्ट दोस्तों बात करने वाले हैं कोको आइलैंड की। Again mistakes of the past are haunting us today. दोस्तों खास रूप से तीन आइलैंड्स ऐसे हैं जिनको इंडिया ने अपने पड़ोसी मुल्कों को गिफ्ट किया, यानी कि बिग ब्रदरली एटीट्यूड के थ्रू हमने बोला चलो यार आप रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। जिसमें से एक आइलैंड है कोको आइलैंड। तो सबसे पहले मैं आपको कोको आइलैंड दिखाता हूं, यहां पर आपको मैप दिख रहा होगा एंड कोको आइलैंड यहां पर मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों अगर आप अंडमान निकोबार आइलैंड ग्रुप को देखें तो इसी अंडमान आइलैंड ग्रुप का पार्ट ज्योग्राफिकली कोको आइलैंड है, ठीक है। देखो ये अंडमान है, नॉर्थ अंडमान, और यहां अगर आप आके देखोगे, मैं इसको जरा इसमें कर दूं, यहां अच्छा दिखेगा, ये है देखिए, दिख रहा है कोको आइलैंड लिखा हुआ। So Coco Island is very near to Andaman, आप देख सकते हैं, हम्म, और very far away from Burma. Burma से बहुत ज्यादा दूर है, म्यांमार से बहुत ज्यादा दूर है। Geographically it is part of Andaman and Nicobar Island, but it was gifted और India did not take a stand, we can say, after independence to keep these islands. Hence guys, आज के समय पर इन आइलैंड्स पर बांग्लादेश, म्यांमार का कब्जा है। म्यांमार जो है वो इन आइलैंड्स को ऑपरेट करता है। और मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग यहां पर चीज दिखाना चाहूंगा। अगर आप जूम करके देखें इन आइलैंड्स को, let me just zoom in to these islands, तो आपको ऐसे आइलैंड जिस पर 250 लोग नहीं रहते, ओनली 250 पीपल लिव्स here, वहां पर इतनी बड़ी एयर स्ट्रिप क्या कर रही है? ये इतनी बड़ी एयर स्ट्रिप है जिस पर फाइटर जेट्स तक उतर सकते हैं, बड़े-बड़े मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट भी यहां पर लैंड कर सकते हैं। म्यांमार के पास भाई इतना फालतू का पैसा तो है नहीं कि इतने दूर के आइलैंड पर इतनी लंबी मिलिट्री स्ट्रिप, एयर स्ट्रिप बनाए। साथ ही दोस्तों इस स्ट्रिप के आसपास आप देखेंगे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, रडार्स हैं, एक लिसनिंग पोर्ट है, देख सकते हैं पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है लोगों के रहने के लिए, रडार्स के लिए, हाईटेक इंफ्रास्ट्रक्चर यहां लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कोको आइलैंड पर। ये कहां से आया? क्या म्यांमार के पास इतनी क्षमता है, म्यांमार के पास, म्यांमार के पास इतनी पोटेंशियल है कि वो इतने दूर आइलैंड पर इतनी सारी चीजें डेवलप कर ले? नहीं दोस्तों, कोको आइलैंड को एक लिसनिंग पोर्ट में डेवलप किया है चाइना ने, क्योंकि चाइना को पता है कि Andaman Nicobar island strategically located island है इंडियन ओशन में।
और इन आइलैंड्स के थ्रू जो इंडियन ओशन का शिपिंग रूट है उसको चोक किया जा सकता है। बिकॉज आपको पता है दोस्तों, ये है मलाका स्ट्रेट एंड इस स्ट्रेट से China most of the transportations करता है। यहीं से चाइना को तेल मिलता है, क्रूड ऑयल मिलता है, गैस मिलती है, ओर्स मिलते हैं, आयरन ओर वगैरह, और यहीं से चाइना अपने इलेक्ट्रॉनिक्स और जो दूसरे एक्सपोर्ट्स है वो करता है। और गाइज जैसे आप मलाका स्ट्रेट से बाहर आते हो तो आपको देखने को मिलती है ग्रेट चैनल, जहां पर भारत का निकोबार आइलैंड लोकेटेड है। Hence guys we can choke Malacca Strait. हमारे पास भी, जैसे चाइना कहता है ना कि we know geographical weakness of India, that is the chicken neck north east वाला इंडिया का, ऐसे ही हमारे पास भी क्या है, चाइना का chicken neck, that is Malacca Strait. Hence guys Andaman Nicobar island पर नजर रखने के लिए चाइना ने कोको आइलैंड को डेवलप किया था और यहां से वो हमारी ट्राई सर्विस कमांड पर, ज्वाइंट मिलिट्री कमांड पर जो अंडमान निकोबार में लोकेटेड है, उस पर नजर रखता है। So this is a past mistake हाँ, जिसको हमें भुगतना पड़ रहा है। यस और नो माय डियर फ्रेंड्स? तो यही क्वेश्चन है, कोको आइलैंड कौन सी कंट्री के अंदर है दोस्तों? यू कैन टेल मी, आज किसके पास है, कौन उसको कंट्रोल करता है, बताइए। Yes guys, the answer is A, Myanmar इसका आंसर है। बात करेंगे दोस्तों चाइना के अंदर रिसेंटली हुआ न्यूक्लियर फ्यूजन एक्सपेरिमेंट। देखिए जो न्यूक्लियर रिएक्शंस हैं वो दो तरह के होते हैं। पहला होता है न्यूक्लियर फ्यूजन, जिसका इस्तेमाल करके आज के समय पर न्यूक्लियर फ्यूजन के थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। हमारे जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं वहां पर न्यूक्लियर फिजन होता है। लेकिन सन के ऊपर होता है न्यूक्लियर फ्यूजन, जहां पर बेसिकली दो एटम्स, हाइड्रोजन एटम्स एक साथ फ्यूज होके हीलियम एटम बनाते हैं और इस प्रोसेस में बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। वहीं दोस्तों न्यूक्लियर फ्यूजन में यूरेनियम जैसे है वो डिवाइड होता है क्रिप्टोनियन और एक और मेटल होता है, ठीक है, उसमें। So nuclear fission is basically division और nuclear fusion is basically as you can see addition. तो चाइना ने पहली बार एक न्यूक्लियर फ्यूजन एक्सपेरिमेंट किया सो दैट चाइना अर्थ के ऊपर आर्टिफिशियल सन डेवलप कर सके। अब आर्टिफिशियल सन की हमें क्या जरूरत है जी?
दोस्तों प्लांट्स फोटोसिंथेसिस पर काम करते हैं, प्लांट्स फोटोसिंथेसिस पर काम करते हैं, तो आप इस आर्टिफिशियल सन के थ्रू प्लांट्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हो, या फिर इंडोर फार्मिंग कर सकते हो विदाउट द सन, ठीक है, केव्स में नीचे, या फिर फॉर एग्जांपल आप मान के चलो कि न्यूक्लियर विंटर आ गई, न्यूक्लियर अटैक हो गया चाइना के ऊपर, या फिर बहुत बड़ा वॉल्केनो फूट गया एंड गाइस विंटर शुरू हो गई, सन ब्लॉक हो गया, कुछ हो गया, तो उस केस में आर्टिफिशियल सन के थ्रू सर्वाइव किया जा सकता है। क्या दोस्तों, ठीक है। और इस एक्सपेरिमेंट का नाम है ईस्ट एक्सपेरिमेंट, यानी कि experimental advanced super conducting tokamak fusion energy reactor, ठीक है। Plus guys nuclear fusion energy के थ्रू आप ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हो as compare to nuclear fission. लेकिन हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जो न्यूक्लियर फ्यूजन को कंट्रोल कर पाए। हम ये रिएक्शन कर तो सकते हैं but we do do not have the technology to control it, ठीक है, we do not have the technology guys to control it. तो यही आपको याद रखना है। द एक्सपेरिमेंटल यानी कि ईस्ट फ्यूजन एनर्जी रिएक्टर कौन सी कंट्री का है, या फिर आर्टिफिशियल सन जो एक्सपेरिमेंट हुआ है चाइना में उसका नाम क्या है? Answer is China, answer is B. EAST नाम है, EAST experimental advance super tokamak, ठीक है। अच्छा यार, इनिशियली क्या होता है कि हर एक टेक्नोलॉजी बहुत एक्सपेंसिव होती है बिकॉज उसमें डेवलपमेंट में बड़ा पैसा लगता है, but with time the technology का प्राइस कम होता जाता है, ठीक है। लाइक सोलर पावर देख लें आप, मोबाइल फोन टेक्नोलॉजी देख लें आप, लाइक दैट। दोस्तों भारत का second geothermal power plant Arunachal Pradesh के अंदर लगने वाला है। पहला जो प्लांट है वो लद्दाख के अंदर है। देखिए जियोथर्मल एनर्जी जो है that is the energy that we are extracting from inside the earth. देखिए हमारी जो पृथ्वी है उसके नीचे एक सेमी सॉलिड लेयर है जिसको आप एस्थेनोस्फीयर बोलते हो, जो कि मेंटल का पार्ट है, और ये बहुत ही गर्म लेयर है, बहुत ज्यादा यहाँ की हीट है। तो अगर आप इस हीट को सरफेस पर ले आओ तो इस हीट के थ्रू आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हो, और इसी को हम जियोथर्मल एनर्जी बोलते हैं। आज के समय पर आइसलैंड जो है, एक देश है आइसलैंड, आपको पता है यूरोप में एक छोटा सा आइलैंड है, दैट इज, मैं बोलूंगा कि वो देश ऐसा है जो अपनी एनर्जी मिक्स में highest percentage energy geothermal energy से बनाता है। तो लद्दाख के अंदर ऑलरेडी हम एक जियोथर्मल पावर प्लांट लगा चुके हैं, और अब सेकंड जियोथर्मल पावर प्लांट जो हम लगा रहे हैं वो कहां लगा रहे हैं? अरुणाचल प्रदेश में। कहां पर? पूगा वैली में पहले से है, लद्दाख में देख सकते हैं आप, और अब अरुणाचल प्रदेश में एलएसी के पास ये हम लगाने वाले हैं। कहां पर? जी हां, नॉर्वे की कुछ कंपनीज हमें हेल्प करने वाली हैं, तो ये क्वेश्चन यहां पर है।
Major geothermal power plant recently कौन सी स्टेट में लगने वाला है? The answer is Arunachal Pradesh. पहला लद्दाख में है, दूसरा अरुणाचल प्रदेश में बन रहा है। और दोस्तों ये इन्हीं एरियाज में क्यों हम बना रहे हैं? क्योंकि बेसिकली जो हिमालयन स्टेट है वो प्लेट बाउंड्री पर लोकेटेड है, टेक्टोनिक प्लेट्स की बाउंड्री पर लोकेटेड है। और जहां पर टेक्टोनिक प्लेट्स की बाउंड्री है वहां पर मेंटल को एक्सेस करना ज्यादा इजी है, वहां से आप मेंटल पर आराम से पहुंच सकते हो। मैं बोलूं दिल्ली में चले जाओ, दिल्ली के नीचे तो कोई प्लेट है, प्रॉपर रॉक्स हैं, तो बहुत ही डिफिकल्ट है नीचे तक पहुंचना। फाइन। अच्छा, नेक्स्ट न्यूज के ऊपर बात करेंगे दोस्तों। द न्यूज इज, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, प्रवासी भारतीय सम्मान किसको दिया गया है इस बार? तो दोस्तों राज सुब्रमण्यम जो एक इंडो अमेरिकन सीईओ हैं फेडेक्स के, ठीक है, he is the CEO of FedEx. FedEx आपको पता है दुनिया की सबसे बड़ी लॉजिस्टिक्स कंपनी है, उनको ये सम्मान दिया गया है and he is of Indian origin. तो वन वर्ड यहां पर क्वेश्चन बन सकता है, आप देख सकते हैं। Getting my point? Okay. Next दोस्तों बात करेंगे चाइना और जापान की, जिन्होंने मिलिट्री हॉटलाइन यानी कि डायरेक्ट फोन लाइन सेटअप करी है आपस में, so that my dear friends अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है, गलती से कोई रॉकेट मिसाइल लॉन्च हो जाता है तो मामला एस्केलेट ना हो। फॉर एग्जांपल रिसेंटली इंडिया से गलती से ब्रह्मोस लॉन्च हो गया था पाकिस्तान में, बट पाकिस्तान और इंडिया के बीच में हॉटलाइंस अवेलेबल हैं, सो वो मामला एस्केलेट नहीं हुआ। Hence now China and Pakistan has done, you know, sorry, this is China and Japan has done the same. देखिए चाइना और जापान के बीच में ना ईस्ट चाइना सी ये आप देख सकते हैं, यहां पर एक आइलैंड है सेनकाकू आइलैंड्स। उन सेनकाकू आइलैंड्स को लेकर डिस्प्यूट है between China and Japan. Fine, ये बात आपको याद रखनी है, that is in the East China Sea. और इसीलिए यह इंपॉर्टेंट है कि दोनों देशों के बीच में एक मिलिट्री हॉटलाइन हो, सो that अगर कभी मिसफायरिंग होती है या फिर कोई भी इंसिडेंट होता है तो वो एस्केलेट ना हो, उसकी इंफॉर्मेशन दी जा सके। फॉर एग्जांपल इंडिया ने ये इंफॉर्मेशन दे दी थी पाकिस्तान को कि भाई हमने गलती से एक ब्रह्मोस लॉन्च कर दिया आपकी तरफ, but that BrahMos didn't contain any head, यानी कि उसमें कोई बॉम्ब नहीं लगा हुआ था। Getting my point? So it is quite important. Okay जी, तो it is China and Japan ने recently you know this has done. बात करेंगे fifth international conference on disaster resilient infrastructure. देखिए 2004 की सुनामी के बाद से डिजास्टर मैनेजमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फील्ड बन चुका है और उसके बाद से बहुत सारी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस हो चुकी हैं। और आज के समय पर जब भी आप इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करते हो तो हमेशा फोकस रहता है to make it disaster resilient, यानी कि दोस्तों आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, आपकी बिल्डिंग्स, आपके पुल, आपके ब्रिजेस, आपकी फुटपाथ, आपकी रोड ऐसी होनी चाहिए जो डिजास्टर्स को, साइक्लोन्स को झेल सकें, अर्थक्वेक्स को झेल सकें, एक्सेट्रा। फाइन।
तो डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर की जो मीटिंग है वो नई दिल्ली में हुई थी। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है जो दिल्ली में हुई थी। Please remember this thing, very very important. तो वन वर्ड क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि fifth international conference on disaster resilient infrastructure 2023 कहां पर हुआ था, बताइए। It happened in Delhi, New Delhi. जी हां, कहां पर हुआ था? दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, best city to have public transport. देखिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट किसी भी सिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज पब्लिक ट्रांसपोर्ट पहली चीज बहुत ही चीप होता है, सो that उस सिटी के लोग इजीली पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करके कम्यूट कर सकें। तो जर्मनी के अंदर बर्लिन वो सिटी है पूरी दुनिया में जिसके पास बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। इंडिया के अंदर मुंबई में बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। इंडियन सिटी की रैंक नाइनटीन्थ आई है मुंबई की। मुंबई के पास बेस्ट रेलवेज हैं, अब मुंबई में मेट्रो भी बन रही है, best sorry this you know local trains हैं, बेस्ट वहां की you know B E S T you know Bombay transport corporation है जिसकी बसें चलती हैं रेड कलर की, आपने देखा होगा, मैं दिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ऑटोज बहुत वहाँ पर अच्छे हैं साउथ बॉम्बे में, बसेस बहुत अच्छी हैं, मेट्रो वहाँ बन रही है, लोकल ट्रेन वहाँ पर बहुत है। दिल्ली में तो सिर्फ मेट्रो है, डीटीसी के आपको हाल पता ही है क्या है। <laughs> फाइन, सो सिर्फ भारत की ऐसी सिटी जो इस सर्वे में आई है, दैट इज मुंबई. मुंबई का पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बहुत अच्छा है। नेक्स्ट बात करते हैं ताइफा वन। देखिए ताइफा वन केन्या की पहली सैटेलाइट है जो केन्या ने लॉन्च की अपने आप से, देख सकते हैं आप, ठीक है, ताइफा वन, और इसको लॉन्च किया गया है स्पेस एक्स के फैल्कन नाइन रॉकेट द्वारा। तो केन्या के पास टेक्नोलॉजी नहीं है सैटेलाइट लॉन्च करने की, तो केन्या ने इलॉन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स को पैसा दिया कि हमारी एक सैटेलाइट आप लॉन्च कर दो। ये सैटेलाइट केन्या ने खुद बनाई है, इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि अफ्रीकन कंट्री है जिसकी ये पहली सैटेलाइट है। तो वन वर्ड क्वेश्चन बन सकता है कि ताइफा वन जो सैटेलाइट है वो कौन सी कंट्री की है, that is Kenya. Getting my point? Okay, very important ji, very important. बात करने वाले हैं दोस्तों प्रवाह पोर्टल की। प्रवाह, देखिए प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया है आरबीआई ने। प्रवाह मतलब platform for regulatory application, validation and authorise you know authorisation. और ये एप्लीकेशन प्रोसेस, फॉर एग्जांपल आपको एक बैंक खोलना है, आपको एक पेटीएम बैंक खोलना है या फिर कोई भी बैंक आपको बनाना है, तो आपको आरबीआई में सबसे पहले लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो ये जो प्रोसेस है इसको स्ट्रीम लाइन करने के लिए प्रवाह पोर्टल बनाया है आरबीआई ने। तो यही क्वेश्चन यहां पर आ सकता है, स्कीम आ सकती है, प्रवाह पोर्टल किसका है? इट इज ऑफ आरबीआई, यानी कि reserve bank of India. Please understand this thing, एक वन वर्ड बन सकता है। देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपको सभी स्कीम्स के बारे में गवर्नमेंट की जो रिसेंट में आ रही हैं या इंपॉर्टेंट स्कीम्स चल रही हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। स्कीम्स के ऊपर डेफिनेटली जीएस में क्वेश्चन आ सकता है। दूसरी चीज, टीयर टू एग्जाम में जब आप एसे लिखते हैं, देखो मैं अपनी अपना एक्सपीरियंस बताता हूं। जब मैंने ये एग्जामिनेशन क्लियर किया था तो उस टाइम पर टीयर वन टीयर टू एक साथ होता था, यानी कि दो घंटे आप एमसीक्यू सॉल्व करोगे और उसके बाद एक घंटे का टीयर वन होता था जिसमें एसे राइटिंग, प्रेसी राइटिंग वगैरह होती थी। तो जब मैंने एसे लिखा था अपना, तो उस एसे के अंदर मैंने बहुत सारी गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में मेंशन किया था लास्ट में, और इनिशियली कुछ एग्जाम्पल्स मैं गवर्नमेंट स्कीम से दे रहा था उस एसे में। आई थिंक मैंने एग्रीकल्चर के ऊपर ऐसे लिखा था और एक एग्रीकल्चर की बहुत सारी स्कीम्स थी, यू नो, जैसे कि आ, किसान क्रेडिट कार्ड एक स्कीम थी, है ना। तो मैंने उनके बारे में बहुत मेंशन किया। तो मैं यही बोलूंगा, अगर आप एसे के अंदर गवर्नमेंट की स्कीम्स को मेंशन करते हैं कि गवर्नमेंट ऐसा कर रही है जो कि सही दिशा में एक राइट स्टेप है, you know right step है, तो गाइज ऐसा फील आती है ऐसे पढ़ने के बाद कि you have you are well read person. आपने मेहनत की और मेहनत करने के बाद कुछ जानने के बाद आप इस एसे को लिख रहे हो, रेलिवेंट चीजें। तो इसीलिए सारी गवर्नमेंट स्कीम्स रट के जाना, ये नहीं कह रहा मैं उसके अंदर का सब पता होना चाहिए, बट एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि एग्रीकल्चर के लिए कौन सी स्कीम्स हैं, एजुकेशन के लिए कौन सी स्कीम्स हैं, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए कौन सी स्कीम्स हैं, डिफेंस ऑफ मिनिस्ट्री की कौन सी स्कीम्स हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की कौन सी स्कीम है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की कौन सी स्कीम्स हैं, like that, so that you can mention it. आ रही है बात समझ? बात करेंगे फैल्कन नाइन रॉकेट की। किसकी बात करने वाले हैं? तो दोस्तों यहां पर नासा ने एक एक्सपेरिमेंट किया है, इसका नाम टेम्पो है, टेम्पो, ठीक है, tropospheric emission monitoring of pollution, यानी कि आप सैटेलाइट के थ्रू पॉल्यूशन को मॉनिटर कर सकते हैं थ्रू दिस एक्सपेरिमेंट। तो वही एक क्वेश्चन बन सकता है कि जो टेम्पो इंस्ट्रूमेंट है, टेम्पो एक्सपेरिमेंट है, वो कौन कर रहा है? That is done by NASA, National Aeronautical and Space Administration. Remember this thing as well. अच्छा, नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों गज उत्सव। गज उत्सव यानी कि प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत वी आर सेलिब्रेटिंग एलिफेंट्स, ठीक है, और इसको लॉन्च किया गया है काजीरंगा नेशनल पार्क असम में to mark 30 years of project elephant. देखिए हाथी यानी कि एलिफेंट भारत का नेशनल हेरिटेज एनिमल भी है, you must remember this thing. तो गज उत्सव 2023 Kaziranga national park, which state, किस स्टेट में लॉन्च किया गया है? काजीरंगा कहां पर है? असम में है। Answer is C. Please understand this thing as well and guys please do like the class as well.
दोस्तों पेरू को एक कंट्री है पेरू, एक you know low income country है, डेवलपमेंट इतनी वहां पर है नहीं। साउथ अमेरिकन ये कंट्री है पेरू, यहां पर आप देख सकते हैं ये रही। और साउथ अमेरिका में फुटबॉल इज वेरी फेमस। तो under 17 FIFA football world cup Peru में होना था, बट फीफा ने बोला कि अब ये वर्ल्ड कप पेरू में नहीं होगा, क्योंकि Peru does not have enough infrastructure and Peru does not have enough money to conduct this world cup. जी हाँ, एक बड़ी न्यूज दोस्तों ये आई थी जिसके बारे में आपको पता यहां पर होना चाहिए। ठीक है, आ रही है बात समझ? सो, अब ये वर्ल्ड कप इंडोनेशिया के अंदर होगा, तो वही क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, Peru withdraw as host of FIFA under 17 world cup. One word question. सबसे ज्यादा जीआई टैग्स किसको मिले हैं, कौन सी स्टेट को मिले हैं लास्ट ईयर 2022-23 में? केरला इज द स्टेट, जहां पर टोटल 12 प्रोडक्ट्स ऐसे थे जिनको जीआई यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है। इट्स इंपॉर्टेंट। तो केरला में को मिले हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगेन कुंबुन पनेर त्रचथी, ठीक है, यानी कि एक तरह के ग्रेप्स हैं, अंगूर हैं, तमिलनाडु से जो आते हैं, कुंबुन ग्रेप्स आप उनको बोलते हो। एंड ये जो ग्रेप्स हैं ये कुंबुन वैली तमिलनाडु के वेस्टर्न घाट एरिया में उगते हैं, जिसको आप grape city of South India भी बोलते हो। ये ग्रेप्स बहुत ही मीठे और बहुत ही बड़े होते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं दोस्तों, और इसको रिसेंटली जीआई टैग मिला है। It is sweet and juicy. तो कुंबुन ग्रेप्स कहाँ के हैं? It is of Tamil Nadu, याद रखिएगा। दोस्तों देखिए, टर्की आज के समय पर एक ऐसी कंट्री है जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी में काफी एडवांस हो चुकी है। चाहे फिफ्थ जनरेशन फाइटर बनाने की बात हो, Turkey is ahead of India, या फिर ड्रोन टेक्नोलॉजी की बात हो, Turkey is again very ahead of India. देखिए, टर्की एक नेटो मेंबर है और Turkey was part of F thirty five program and F sixteen program of USA. तो यूएस ने टर्की के साथ अपनी टेक्नोलॉजी को शेयर किया एंड हेंस टर्की के अंदर local industry you know defence manufacturing की लगी एंड आज के समय पर टर्की में एरोस्पेस में बहुत ही आगे है। और आप देख सकते हैं यही न्यूज यहां पर आ रही है। टर्की ने रिसेंटली टीसीजी अंडोलू को कमीशन किया है अपनी नेवी के अंदर। एंड दोस्तों ये एक ऐसी you know aircraft carrier है जिससे ड्रोन उड़ सकते हैं, फाइटर जेट नहीं उड़ा सकते आप, ज्यादा बड़ी नहीं है ये, देख देख सकते हैं आप, है ना। सो, किस कंट्री ने टीसीजी अंडोलू को रिसेंटली कमीशन किया है? It is Turkey. और आप देख सकते हैं ड्रोन कैपेबिलिटीज के लिए जानी जाती है, इससे आप ड्रोन्स को उड़ा सकते हैं, फाइन, क्योंकि ड्रोन्स की रेंज इतनी होती नहीं है, तो आप पहले इस एयरक्राफ्ट कैरियर को सी के थ्रू कहीं लेके जाएंगे एंड वहां से इसको उड़ा सकते हैं।
ओबीसीज के अंदर ट्रांसजेंडर को डाल दिया गया है, जी हाँ, मध्य प्रदेश में, ये बात याद रखिएगा। तो विच इज दी स्टेट जहां पर ऐसा हुआ है? वन वर्ड क्वेश्चन बन सकता है, it is none other than Madhya Pradesh. World Chagas disease day 14 अप्रैल को होता है, ठीक है। चैगास डिजीज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज है दोस्तों, जिसकी वजह से डाइजेस्टिव इश्यूज होते हैं और एक नेग्लेक्टेड डिजीज है दोस्तों, ये जो एक नेग्लेक्टेड डिजीज है, ठीक है। तो चगास डिजीज के बारे में याद रखिए, कॉकरोच के थ्रू ये फैलता है, ठीक है, ओके। बात करेंगे ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट की। देखिए दिल्ली के अंदर भी recently disaster you know resilient infrastructure की मीटिंग हुई थी, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी। दिल्ली के अंदर जी ट्वेंटी मीटिंग हुई थी, दिल्ली के अंदर लास्ट ईयर एससीओ मीटिंग भी हुई थी, लेकिन दिल्ली के अंदर लास्ट ईयर दोस्तों ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट भी हुआ था, जहां पर बुद्धिस्ट कंट्रीज के बड़े-बड़े लीडर्स ने शिरकत करी थी, दलाई लामा भी इसके अंदर थे, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यार बुद्धिज्म ऑफ कोर्स एक इंडियन रिलीजन है जिसकी शुरुआत आपको पता है दोस्तों कहां से हुई, किस तरह से बुद्धिज्म सारनाथ, लुम्बिनी और बोध गया वाले रीजन से पूरे भारत में मौर्यंस के थ्रू फैला, अशोक, अशोक जो थे द ग्रेट अशोक, उनके थ्रू फैला, और वहां से श्रीलंका, कंबोडिया, थाईलैंड, म्यांमार पहुंचा, वहां से सेंट्रल एशिया से होते हुए चाइना, जापान, साउथ कोरिया पहुंचा। ऑल्दो दोस्तों इस्लामिक कॉन्क्वेस्ट के बाद Central Asia and West Asia के अंदर बुद्धिज्म थोड़ा खत्म हो गया, you know, और इंडिया के अंदर भी इट वॉज डिस्ट्रॉयड, बट आज भी South East Asia, East Asia में Buddhism is very very strong. तो आप देख सकते हैं ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट 2023 कहां पर हुआ था, याद रखिएगा गाइस, ये हुआ था दिल्ली के अंदर। वहां पे वाराणसी आ गया है गलती से, but it is not, answer is A, Delhi. Getting my point? अच्छा, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा मिलेट फूड फेस्टिवल करवाया गया था दोस्तों मुंबई में। वन वर्ड क्वेश्चन है, वन वर्ड इसका आंसर हो जाता है, फाइन। तो गाइस आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं, आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। आई होप यू नो चीजें आप लोगों को क्लियर हों। और you know जाने से पहले, क्लास खत्म करने से पहले आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, IB ACIO का जो लास्ट बैच है उसमें एनरोलमेंट के मैंने दो दिन एक्स्ट्रा करवा दिए हैं आप लोगों के, एंड सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में सिर्फ आज के दिन बारह बजे तक रात को आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन सही से नहीं हो पा रही है तो go ahead and join this batch guys, अपने चांसेस को इंक्रीज कीजिए इस एग्जाम को क्लियर करने के। So guys, with that thing in mind, bye, take care and I will meet you tomorrow again. Lecture number fifteen में हमारी मुलाकात होगी दोस्तों। अच्छा, इसके अलावा आप में से बहुत लोग ऐसे हैं जो IB का एग्जाम दे रहे हैं और IB का एग्जाम होना है ऑनलाइन। तो दोस्तों आप एक काम करो, आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो जो सिर्फ आज के लिए तीन सौ रुपए की है। यार तीन सौ रुपए तो आप चाय में कहीं बाहर जाते हो तो ऐसी खा पी ले जाते हो तीन सौ रुपए में। सो, अगर आप कोड यूज करते हैं RTLIVE तो आप IB की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए मैं बोलूंगा अब एक महीने का समय रह गया है, आप बैच के साथ या फिर कैसे भी इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लें और डेली बेसिस पर एक टेस्ट दें, आपकी अच्छी प्रैक्टिस दोस्तों यहां पर हो जाएगी। तीन सौ रुपए की टेस्ट सीरीज यार, इससे कम और क्या कराऊं बताओ। तो use the code RTLIVE and join this test series as well my dear friends. उससे क्या होगा, आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी, डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपके चांसेस ऑटोमेटिकली बूस्ट हो जाएंगे। So I will recommend that test series to everyone. उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड है और उससे आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी फॉर दी अपकमिंग IB का exam. Fine, so use the code RTLIVE there as well. Bye guys, take care. मुलाकात होगी जी हाँ कल लेक्चर नंबर 15 में, और इस लेक्चर को लाइक करना मत भूलें और दोस्तों शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। जाने से पहले आपको बता दूं दोस्तों, आ हैप्पी न्यू ईयर 2024। मैं चाहता हूं कि ये वो साल हो जब आपको सक्सेस मिले, ये आपके लिए आपका बेस्ट साल होना चाहिए। बट बेस्ट साल ये तभी बनेगा जब आप इसको बनाएंगे। With that thing in mind guys, bye, मुलाकात होगी कल।